इस धरा की हर दिशा की है एक विशेष परंपरा। ऐसी ही एक विशेष परंपरा है श्राद्ध पक्ष या कहें पितृपक्ष से जुड़ी हुई, जो बसती है ब्रज की माटी में। और हाँ साथियों, ब्रज की ये महक भी आप तक आ रही है एक बार फिर से ब्रज के व्रत पर्वोत्सवों एवं संस्कृति के गहरे जानकार श्री Lakshminarayan Tiwari जी की लेखनी से निकले इन शब्दों की कतार में। तिवारी जी आज हमें बताना चाहते हैं ब्रज में पूरे वर्ष भर में केवल इन्हीं पंद्रह दिनों में पितृपक्ष के दौरान बनाई जाने वाली विशेष मिठाई इमरती से जुड़ी बातें। ब्रज में ही क्या, पूरे उत्तर भारत में कौन ऐसा होगा जिसने इमरती का स्वाद न चखा हो? देखने और बनाने में जलेबी जैसी लगने वाली ये मिठाई स्वाद में जलेबी से बिल्कुल अलग होती है। इसे जलेबी की तरह बनाना आसान नहीं है। जलेबी बनाने वाला प्रत्येक कारीगर हलवाई इसे नहीं बना सकता। कुछ खास हलवाई ही इस इमरती कला में कुशल होते हैं। भले ही ये बहुत कुछ जलेबी की तरह से ही बनाई जाती है, पर इसे बनाते समय सबसे कठिन कार्य होता है इसकी वो गुच्छियाँ बनाना जिससे इमरती की आकृति को सुंदर कंगनाकार रूप मिलता है। इसे बनाने में प्रयुक्त होने वाली सामग्री भी जलेबी से अलग होती है। इमरती उड़द की दाल से बनाई जाती है, जिसे एक दिन पहले पानी में विधिवत गला दिया जाता है और फिर पीसा जाता है और बनाते समय खमीर उठाने के लिए निरंतर फेंटा जाता है। अधिकतर देसी घी में इसे सेका जाता है और ये ध्यान रखा जाता है कि ये पूरी तरह से सिक जाए, क्योंकि इमरती का श्रेष्ठ स्वाद होता है उसका करारापन, और वो तभी मिल पाता है जब उसकी उचित सिकाई हुई हो। खांड की चाशनी में से निकली हल्की गर्मा-गर्म इमरतियों के स्वाद का तो कहना ही क्या। ब्रज में ये इमरती पितृपक्ष की विशेष मिठाई मानी जाती है और पूरे वर्ष भर में केवल इन्हीं पंद्रह दिनों में ये मिठाई बनाई जाती है। हालांकि शादी विवाह समारोह एवं देवालयों की प्रसाद सामग्री में भी ये बनती है, पर पितृपक्ष में इनका बनना निश्चित ही है। मध्यकालीन ब्रजभाषा काव्य में और ब्रज के देवालयों की पुरानी प्रसाद सूचियों में भी इमरती का उल्लेख प्राप्त होता है, जिससे इसकी लोकप्रियता का पता चलता है। अब यदि इमरती शब्द पर विचार किया जाए तो ये शब्द बना होगा अमृत सी, इन दो शब्दों के युग्म से, जो बाद में बिगड़कर इमरती बन गया। तिवारी जी लिखते हैं कि हालांकि मैं भाषा विज्ञान का व्यक्ति नहीं हूँ और मेरा केवल ये एक अनुमान ही है, पर जिन्होंने भी ब्रज की इमरती का स्वाद चखा है वे जानते हैं कि ये स्वाद भी किसी अमृत से कम नहीं है। और अब अंत में श्री Lakshminarayan Tiwari जी आप सभी के लिए लिखते हैं एक संदेश भी कि यदि आपको भी इमरतियों का स्वाद लेना है तो चले आइए ब्रज में हमारे पास। तो साथियों, तिवारी जी के इस निमंत्रण पर भी विचार कीजिएगा जरूर और अपने विचार, प्यार और सुझाव भी ना रखिएगा हमसे दूर। हमें ज़रूर बताइएगा कि ब्रज की माटी की ये विशेष परंपरा जानकर क्या आपके ज्ञानकोश में भी एक नई जानकारी का संचय हो पाया। नमस्कार।